नमस्कार, Sports Pe Charcha यूट्यूब चैनल पे आपका स्वागत है। मैं हूं अमित कुमार तिवारी और मेरे साथ मेरे सहयोगी हैं मलय अर्चित। मलय, आपका स्वागत है।
हेलो एवरीवन, नमस्कार।
इस यूट्यूब चैनल को शुरू करने का हमारा जो उद्देश्य है वो यह है कि हम इस पर सारे स्पोर्ट्स की चर्चाएं करेंगे, चाहे वो क्रिकेट हो, फुटबॉल हो, हॉकी हो, टेनिस हो, सारे गेम्स की चर्चा करेंगे। और इस पे चर्चा के लिए आपको मैक्सिमम जो स्पोर्ट्स लवर हैं, जो स्पोर्ट्स के फैन हैं, वो आपको मिलेंगे। मलय।
जी। जी, और इसी के साथ मैं आपको बताना चाहूँगा कि हमारा जो स्पोर्ट्स है वो बहुत प्रोफेशनल टाइप का डिस्कशन नहीं रहेगा, क्योंकि वो जो आप सब देखते हैं वो सब एक क्रिकेट एक्सपर्ट होते हैं या फिर फुटबॉल एक्सपर्ट होते हैं, पर हम एक एज जनरल फैन हैं जो देखते हैं। और आपने भी, आप सब भी होंगे ज़रूर ऐसा कि किसी स्पोर्ट्स को देखकर अपने अपने आप में अपने दोस्तों के साथ, रिलेटिव के साथ डिस्कशन करते होंगे कि आज इसे होना चाहिए, आज ये हुआ वो हुआ। तो इसी तरह के डिस्कशन को हम एक इस प्लेटफॉर्म में लेकर आए हैं और अपने जनरल डिस्कशन को यहाँ पे सबके सामने लाना चाहते हैं। और इसी तरह धीरे धीरे हम बाकी सारे स्पोर्ट्स लवर हैं उनको एक साथ जोड़ेंगे और आगे बढ़ते रहेंगे।
तो जैसा कि आप लोगों को पता है कि अभी फिलहाल टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप होने जा रहा है, जिसका आज आगाज हो चुका है। तो हमारे जो इस चैनल पे हमारी जो शुरुआत है वो हम आज के मैच से ही शुरू करेंगे।
जी बिल्कुल।
आज आज आपने देखा कि टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप का आगाज हुआ और उसमें जो सबसे बड़ा जो उलटफेर हुआ वो उलटफेर था कि श्रीलंका को नामीबिया ने हराया। तो एज अ क्रिकेट फैन हम ये एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि क्या ऐसे उलटफेर इस टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप में और भी देखने को मिलेंगे?
जी बिल्कुल, मुझे तो लगता है क्योंकि हमने ये देखा था कि ये सेम सिचुएशन हुई थी एशिया कप में भी। हम एक्सपेक्ट कर रहे थे कि टीम इंडिया और पाकिस्तान जैसी टीम जीतेगी और वो वीक टीम्स हार जाएगी, और इंडिया जैसी मजबूत टीम है वो फर्स्ट ही बार टाइम में बाहर हो गई। और लंका जिस टीम के बारे में हम एक्सपेक्ट भी नहीं किए थे वो जीत गई। और वही टीम जब दोबारा क्वालिफायर खेलने के लिए आई सो वो उसमें नामीबिया जैसी टीम से हार गई। तो ये खुद एक उलटफेर दूसरा हो गया। सो ये क्वालिफायर था तब ऐसा है, तो हम एक्सपेक्ट नहीं कर सकते कि मेन मैचेस में क्या हो सकता है।
अगर आज आपके आज के मैच के ऊपर अगर आप ध्यान दोगे तो आपको मिलेगा कि अगर दोनों टीमों के बीच का जो मेन डिफरेंसेस था वो था छोटे-छोटे पार्टनरशिप। अगर आप देखोगे तो श्रीलंका की पूरी टीम के आठ बल्लेबाज ऐसे थे जो सिंगल डिजिट में आउट हो गए।
जी।
वहीं अगर आप नामीबिया की टीम की तरफ देखोगे तो छोटे-छोटे स्कोर बीस रन, पच्चीस रन, तो उनके एक बल्लेबाज थे जिनका नाम था जैन फ्रिंकलिंग, उन्होंने खुद अकेले 44 44 रन की पारी खेली। बाकी उनके और दो तीन बल्लेबाज हैं जिन्होंने 26 रन, 20 रन, 29 रन की ऐसे छोटे छोटे स्मॉल कंट्रीब्यूशन करे थे। वहीं अगर आप श्रीलंका की तरफ आकर देखोगे तो श्रीलंका के ग्यारह में से आठ प्लेयर ऐसे थे जो सिर्फ सिंगल डिजिट में ही आउट हो गए। तो ये दिखाता है कि आपको छोटे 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 स्कोर्स बनाने पड़ेंगे, आपको छोटी छोटी पार्टनरशिप की जरूरत पड़ेगी, और यही आज नहीं हुआ, जिसके परिणाम स्वरूप श्रीलंका की टीम नामीबिया से हार गई।
जी जी जी, हमने देखा कि मैच एकदम हम हम मैच से पहले एक्सपेक्ट कर सकते थे कि लंका जैसी टीम है वो ज़रूर वर्ल्ड कप में क्वालिफाई करेगी और ये नामीबिया और बाकी टीम्स है उनमें से कोई एक क्वालिफाई करेगी, लेकिन यहाँ उल्टा हुआ। तो हमने यहाँ देखा कि किस तरह से नामीबिया की टीम है वो जानती होगी कि लंका एक ऑर्डिनरी टीम नहीं है उन लोगों की जैसी, फिर भी वो अपना पूरा बेस्ट देकर खेले। और वही लंका है जो और बेस्ट खेल सकते थे, उन्होंने ना उस ढंग की गेंदबाजी की नामीबिया के खिलाफ, ना ही बल्लेबाजी की। बल्लेबाजी में भी वो सौ का आंकड़ा अ, पार करते करते वो ऑल आउट हो गई, जो कि हम देख सकते हैं कि ये वर्ल्ड कप के लिए अच्छी सी- अ, स्थिति नहीं है। और हमने देखा कि किस तरह से नामीबिया के सारे बॉलर्स ने भी बहुत ही कम रन और किफ़ायती बॉलिंग की है और विकेट्स भी उन्होंने अच्छे खासे लिए हैं। वही श्रीलंका के प्लेयर्स इन सब में भी नाकाम रहे हैं। तो ये ज़रूर सोचने वाली बात है।
अगर आप दोनों टीम के बीच का डिफरेंस देखोगे तो एक तो छोटे छोटे रन का कंट्रीब्यूशन रहा है, दूसरा आप दोनों टीमों की फील्डिंग और बॉलिंग देखोगे तो बॉलिंग विकेट टू विकेट उन लोगों ने किया नामीबिया ने, और जो श्रीलंका के बॉलर थे आज ऐसा लग ही नहीं रहा था कि ये वही श्रीलंका की टीम है जिसने पाकिस्तान जैसी टीम को और इंडिया जैसी टीम को एशिया कप में हराया हो। और इनकी फील्डिंग तो क्या ही कही जाए, वहीं जो नामीबिया के फील्डर्स ने कैच पकड़े, ऐसे भी कहा जाता है जब आप कैच पकड़ते हो, कैच मैच द विंस। तो अगर आप दोनों टीम के बीच में अगर डिफरेंस देखोगे तो यही रहा। तो इससे एक अंदाजा लगाया जा सकता है कि हो सकता है कि वर्ल्ड कप के बीच में भी बड़ी बड़ी टीमों के साथ किसी दिन बड़ा उलटफेर हो सकता है।
बिल्कुल, क्योंकि हम देख सक रहे हैं कि अभी एक दूसरे मैच जो हुई थी नामीबिया, फील्डिंग तो खैर ये सा- सभी टीम्स को ए, के लिए बहुत ही क्रूशियल होती है, क्योंकि अगर एक स्ट्रांग से स्ट्रांग टीम भी अगर फील्डिंग अच्छा ना करे तो उसे वो मैच गंवाना पड़ सकता है, उसका पूरा परफॉर्मेंस गिर सकता है। आज जैसे हमने दूसरी मैच में देखा यूएई और नीदरलैंड्स का, इन दोनों टीम भी बहुत वीक है, लेकिन नीदरलैंड्स हम परफॉर्मेंस उसका देख रहे हैं कि कुछ कुछ पिछले कुछ दिनों में उनका परफॉर्मेंस अच्छा रहता है। तो हमने देखा कि दोनों में से उतना बेस्ट कोई अच्छा बैटिंग नहीं कर पाया, चाहे यूएई हो चाहे नीदरलैंड्स, पर फिर भी नीदरलैंड्स जीत गई और वो भी एक बॉल रहते हुए। तो इन दोनों टीम्स को देख के लगता है कि कुछ कहा नहीं जा सकता कि कौन टीम जीतेगी कौन अ, हारेगी। लेकिन नामीबिया को देख के लगता है कि ये एक बहुत ही अ, अच्छी टीम आई है। और कल के मैच में जैसे Zimbabwe, Scotland, West Indies, Ireland ये सब बची है। तो अगर कुछ एनालिसिस करके देखा जाए तो वेस्ट इंडीज का पलड़ा भारी लगता है अगर पहुँचने के लिए, और स्कॉटलैंड को भी अ, उसको नेग्लेक्ट नहीं किया जा सकता। लेकिन वेस्ट इंडीज जैसे हमने देखा है कि वो टी ट्वेंटी खेलते हैं तो उनके लिए बेस्ट प्लेटफॉर्म है। और जिम्बाब्वे और आयरलैंड की बात रहे तो उन दोनों टीम्स ने अपना अपना मैच खेला है ब- विरोधी टीम के साथ, और दोनों ने अपना बेस्ट कंट्रीब्यूशन दिया है, लेकिन किफ़ायती नहीं रह पाए। वही आयरलैंड है, आयरलैंड टी ट्वेंटी में जैसे इंडिया के साथ मैचेस था उसमें उन्होंने बहुत अच्छा परफॉर्मेंस किया। सो हम कह सकते हैं कि ये इस बाकी टीम्स जो आई हैं वो कुछ बड़ा तो जरूर करके रहेंगी।
ओके मलय, अ, अगर आप मेरे से पूछो तो कल मेरी दो फेवरेट टीम में है वो वेस्ट इंडीज है और दूसरी जो आयरलैंड की टीम है, मलय उनका अगर आप ट्रैक रिकॉर्ड उठाकर देखोगे तो वो टीम ऐसी है जिसने 2011 में वर्ल्ड कप में इंग्लैंड की टीम को हराया था। तो अ, क्या होता है कि उनके टीम के प्लेयर हैं बहुत ज़्यादा काउंटी क्रिकेट खेलते हैं, तो उनको इस फॉर्मेट का बहुत अच्छा अनुभव होता है। तो वेस्ट इंडीज तो टीम ऐसी है ही जो टी ट्वेंटी की फेवरेट रही है हमेशा से, और वैसे ही आयरलैंड भी है जो आप जितनी छोटी टीम को अगर काउंट करो तो छोटी टीम में अगर मेरा पर्सनल ओपिनियन है एज अ क्रिकेट फैन जो मुझे नॉलेज है उसके हिसाब से कि आयरलैंड की टीम को अगर आप देखोगे तो वो इतना ज्यादा काउंटी खेलती है कि उनके प्लेयर्स को अनुभव है इस टी ट्वेंटी फॉर्मेट का, और वेस्ट इंडीज तो हमेशा से ही फेवरेट रही है। तो कल दो टीमें आयरलैंड और वेस्ट इंडीज दोनों फेवरेट रहेंगी। अब अगर हम अपनी चर्चा को इंडियन क्रिकेट फैन हैं तो हम कुछ अपनी इंडियन टीम के बारे में बात करते हैं।
जी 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 बिल्कुल।
एज तो अगर आप आपको क्या लगता है अर्चित कि इंडिया का क्या चांसेस लगता है आपको टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप को लेकर के, इंडिया के क्या चांसेस लगते हैं आपको?
देख देखिए, बैटिंग के मामले में अगर बात की जाए तो मुझे लगता है कि India one of the best team है अभी टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप में, क्योंकि इंडिया के सारे प्लेयर्स जैसे टॉप ऑर्डर्स की बात करें, रोहित शर्मा, केएल राहुल, ये सब अपना पोटेंशियल बहुत रखते हैं। वो अभी लास्ट मैचेस में दिखा नहीं पाए वो अलग बात है, लेकिन फिर भी इन लोगों ने एक अच्छे स्टार्ट देने की पूरी क्षमता है। और उसके बाद विराट कोहली जो इतने दिनों बाद फॉर्म में वापस लौटे हैं और अभी कंसिस्टेंटली अच्छा खेल रहे हैं। और सूर्य कुमार यादव के बारे में तो क्या ही कहना, वो तो एक टीम के बैकबोन बने हुए हैं। यानी सूर्य कुमार है तो बहुत अच्छा लगता है। और उसके बाद मैच को बढ़ाने के लिए फास्ट देन फास्ट और मैच को अ, रुख बदलने के लिए हार्दिक पांड्या हैं एज ऑलराउंडर, और फिर दिनेश कार, कार्तिक हैं, वो एक एज अ फिनिशर हैं। तो ये छह बैट्समैन हैं, ये तो इंडिया के पास फिक्स हैं, रहने चाहिए। तो ये देखकर तो लगता है अच्छा है, लेकिन बॉलिंग में समस्या हो सकती है, क्योंकि हमने देखा कि इंडिया पिछले बहुत सारे मैचेस में बहुत सारे बदलाव की है बॉलिंग में, लेकिन कोई भी इस टाइप का बॉलिंग नहीं दिखा पाया है जिसमें इंडिया फुल्ली उन फाइव बॉलर्स या फोर बॉलर्स पे ट्रस्ट कर पाए। जैसे हमने पिछले मैचेस में देखा दीपक चाहर पे विश्वास था तो दीपक चाहर चोटिल हो गए हैं। जो जसप्रीत बुमराह बहुत दिन बाद लौटे थे, लेकिन वो फॉर्म से फॉर्म से अ, बाहर हो गए और साथ साथ वो चोट हो- अ, चोट के कारण भी पूरे लीग से बाहर हो गए। जिसके बाद हमने देखा शमी आए हैं, परंतु शमी के आने से भी हमें नहीं लगता है कि कुछ होगा, क्योंकि शमी बहुत दिन से टी ट्वेंटी से बाहर रहे हैं। हम शमी को पिछले कितने लीग से बोल रहे थे कि शमी आते।
अगर आप मेरी ओपिनियन के हिसाब से देखोगे तो अगर आप मेरा ओपिनियन देखोगे तो टीम इंडिया की batting no question mark. Question mark है कि अ, रोहित शर्मा ये अपने पूरे कंप्लीटली फॉर्म में नहीं है। इवन अभी जो प्रैक्टिस मैचेस हो रहे थे उसमें भी रोहित शर्मा और केएल राहुल का बल्ला नहीं चला है, तो एक डर तो है वो। लेकिन फिर भी अगर हम देख लेते हैं कि अगर कोई भी दो तीन बल्लेबाज जैसे विराट कोहली, सूर्य कुमार यादव या फिर अ, हार्दिक पांड्या या दिनेश अ, दिनेश कार्तिक, कोई ना कोई प्लेयर तो आपके चले ही जाते हैं। तो आप बैटिंग तो मान लो कि आप 180 190 रन का स्कोर ले जाते हो। मेन कंसर्न हमारे लिए बॉलिंग है। बॉलिंग इसलिए कि हमने ट्राई बहुत किया, लेकिन कोई भी एक फिक्स कॉम्बिनेशन नहीं बना पाए हम अभी तक। अभी तक हम लोग इस बात को लेकर के कंफ्यूजन में हैं कि चहल को खेलना है या रविंद्र चंद्र अश्विन को खेलना है, अश्विन खेलेंगे या अक्षर पटेल खेलेंगे। ये कॉम्बिनेशन अभी तक फिक्स नहीं हुआ है। बॉलर में अश, अ, हर्ष अर्शदीप सिंह तो खेलेंगे ही, साथ में आपका अब हर्षल पटेल खेलेंगे या फिर भुवनेश्वर कुमार खेलेंगे, इसमें कंफ्यूजन बना हुआ है। तो बॉलिंग को देखते हुए थोड़ा आ, संशय रहता है मन में, लेकिन हम लोग तो इंडियन क्रिकेट के फैन हैं, तो अगर एक ओवर में छत्तीस रन भी बनाना हो तो भी थिंक कि नहीं हम तो बना ही लेंगे। और बस ये कर सकते हैं हम लोग कि क्रॉस फिंगर की हमारी टीम जीते और अच्छा करे।
जी बिल्कुल। आपने जैसे कहा कि टीम कॉम्बिनेशन अब तक बन नहीं पाया है। वैसे बाकी टीम्स को हमने देखा है, पाकिस्तान जैसी टीम है वहाँ तक कॉम्बिनेशन बनी हुई है वो, और कि वो कैसे खेलेंगी, कौन उनके सेट बैट्समैन है, कौन सेट बॉलर है। लेकिन इंडिया के पास बैट्समैन तो सेट है, लेकिन उन लोगों के बैट्समैन उन लोगों के बैट्समैन को कोई दिक्कत नहीं है कोई सेट है या नहीं, क्योंकि उन्हें लग पता है कि हमारी टीम है वो अब तक कंसिस्टेंटली किसी बॉलर्स के साथ रह नहीं पाई है, वो हमेशा पैटर्न चेंज करते रहेगी।
आप
इसलिए और हर्षल पटेल, जैसे आपने बोला कि हर्षल पटेल भी आउट ऑफ फॉर्म चल रहे हैं, पिछले कुछ मैचेस में हमने देखा कि वो उनका परफॉर्मेंस बिल्कुल भी बढ़िया नहीं था।
जी,
लेकिन उस उनकी जगह अर्श अर्शदीप सिंह बहुत बढ़िया रहेंगे।
एकदम एकदम।
और अ, अश्विन या फिर अक्षर पटेल में अगर दोनों को भी खिला देते हैं तो फिर एक बच जाएँगे मोहम्मद शमी, भुवनेश्वर कुमार। तो अगर हर्षल पटेल को हटाते हैं तो भुवनेश्वर कुमार तो रहेंगे ही, लेकिन।
मलय अ, अगर आपसे पूछा जाए बेस्ट इलेवन जो आपके ओपिनियन से, हमें पता है कि हमारे पास कुल सोलह प्लेयर जा चुके हैं अभी ऑलरेडी ऑस्ट्रेलिया, उस सिक्सटीन में से ही ग्यारह को खेलना है, तो आपके ओपिनियन से वो बेस्ट इलेवन क्या होने चाहिए?
जी देखिए, जैसा पहले बेस्ट सिक्स तो मैंने आपको बता दिया था बैट्समैन में रोहित शर्मा, केएल राहुल, विराट कोहली, सूर्य कुमार, फिर ये हार्दिक पांड्या, दिनेश कार्तिक। अब रही बात बाकी अ, के खिलाड़ी की, तो या तो इंडिया कर सकती है कि अक्षर पटेल को खिला सकती है, वो एक सेवेंथ बैट्समैन अच्छा परफॉर्मेंस कर सकते हैं, तो वो एक बॉलर का भी काम करेंगे। और फिर चहल, मुझे लगता है वो रहेंगे ही। ये चहल भले अभी आउट ऑफ फॉर्म चल रहे हैं, लेकिन चहल अभी अभी टी ट्वेंटी के मामले में सबसे एक्सपीरियंस बॉलर में से एक है, क्योंकि अश्विन अभी हाल फिलहाल में कुछ दिन वाप, वापसी किए हैं, लेकिन चहल लगातार खेले हैं, इसे चहल पे भरोसा किया।
और आप देखोगे तो अश्विन का परफॉर्मेंस भी रिसेंट मैच में अच्छा नहीं रहा, उनको विकेट ही नहीं मिली इस अफ्रीका के सीरीज के खिलाफ, तो उनको विकेट नहीं मिली है। और जो चहल है उनको विकेट मिली है। तो दो तो आपके स्पिनर हो गए, आपने छह बल्लेबाज रखा और दो स्पिनर, आठ आपके
जी मेरे फास्ट
का कॉम्बिनेशन क्या होना चाहिए?
जी मेरे फास्ट बॉलर्स के कॉम्बिनेशन की बात रहे तो उसमें होंगे एक अ, अर्शदीप सिंह तो बिल्कुल रहेंगे, क्योंकि हमने देखा कि वो बहुत अच्छा परफॉर्मेंस कर रहे हैं, जि- जिस जिस मैच में लोग बहुत ज़्यादा रन्स देते रहे उनमें वो बहुत ही अच्छा बॉलिंग कर पाए हैं। और भुवनेश्वर कुमार को भी हम रख सकते हैं, क्योंकि as compare to Harshal Patel अगर आप देखें तो हर्षल पटेल के अ, अ, के कंपैरिजन में भुवनेश्वर कुमार पहला बात तो ज़्यादा एक्सपीरियंस्ड है, और दूसरी बात कि वो अभी बहुत अच्छा बॉलिंग चाहे तो कर सकते हैं। वो या तो या तो उनका मैच खराब चला जाता है तो वो चला जाता है, परंतु अगर वो इनिशियली विकेट्स ले लेते हैं तो टीम को एक बहुत स्ट्रांग बेस मिल जाता है। वही अक्षर अक्षर हर्षल पटेल है, वो बहुत लेट बॉलिंग करने के लिए आते हैं, तो उन्हें तो स्टार्टिंग बॉलर के तौर पे रखा भी नहीं जा सकता। तो एक भुवनेश्वर रहेंगे और एक शमी को हम रख सकते हैं, क्योंकि शमी और भुवनेश्वर का कॉम्बिनेशन एक समय में बहुत अच्छा कॉम्बिनेशन हुआ करता था, तो इसमें वापसी करा सकते हैं हम शमी और भुवनेश्वर का। तो यही है मेरी बेस्ट इलेवन।
मतलब आपने बैट्समैन में, सॉरी बॉलर में थ्री प्लस टू रखा है ना, थ्री फास्ट बॉलर और टू स्पिनर।
जी।
ओके। मेरा भी समहाउ कॉम्बिनेशन ऐसा ही है, लेकिन अ, मुझे लगता है कि आप अ, अगर तीन फास्ट बॉलर लेके खेल रहे हैं तो आपके पास एक ऑप्शन तो बचता ही है, वो हार्दिक पांड्या से आप दो तीन ओवर निकलवा सकते हैं। अगर किसी बॉलर का कोई दिन खराब हो गया तो आप हार्दिक पांड्या से चार ओवर भी बॉलिंग करा सकते हैं। तो म, मैं भी समहाउ इसी, बस मेरे को थोड़ा सा कंफ्यूजन इस बात का है कि टीम क्या करती है, टीम दिनेश कार्तिक के साथ जाती है या ऋषभ पंत के साथ जाती है।
जी, मुझे लगता है कि टीम जाएगी दिनेश कार्तिक के साथ, क्योंकि पंत को हमने देखा कि टी ट्वेंटी में उतना अच्छा परफॉर्मेंस नहीं आ पाया जैसा होना चाहिए। और कार्तिक को हमने अभी जितना मौका दिया है उन- सब में मैक्सिमम उनका रोल है फिनिशर के तौर पे, और उन्होंने उसको एकदम अ, अच्छ- अच्छे से निभाया है। तो हमें नहीं लगता कि अ, दिनेश कार्तिक को हटाकर पंत को भी लाना जरूरी है, क्योंकि उनको एक एज अ बैकअप रख सकते हैं हम कि अगर कार्तिक आउट ऑफ फॉर्म हो जाते हैं बीच में ही तो उनको लाया जा सकता है। तो मुझे लगता है कि फर्स्ट प्रेफरेंस कार्तिक।
या हम अ, अगर कोई प्लेयर आउट ऑफ फॉर्म है या किसी को इंजरी होती है तो हम अ, ऋषभ पंत को एज अ बैट्समैन भी ट्रीट कर सकते हैं, एज अ बैट्समैन भी उनको मौका दिया जा सकता है।
जी बिल्कुल, हमने देखा कि कुछ मैचेस में वो ओपनर के तौर पे भी उतरे थे। मतलब टीम को उन पे भरोसा है कि वो ओपनिंग भी कर सकते हैं। भले उनका परफॉर्मेंस अच्छा नहीं रहा लेकिन वो कर सकते हैं।
और अगर आप अ, रोहित शर्मा को देखोगे तो Rohit Sharma is a very courageous captain. वो रिस्क लेने के लिए हमेशा तैयार रहते हैं, वो रिस्क लेने से कभी डरते नहीं। बहुत लेथार्जिक डिसीजन उनका नहीं होता है, वो बहुत रिस्क लेते हैं और शायद इसलिए इतने टी ट्वेंटी के कामयाब कैप्टन रहे हैं। आईपीएल मैक्सिमम बार जिताया है अपनी मुंबई इंडियंस की टीम को। तो वी कैन एक्सपेक्ट कि वो ऐसे कुछ डिसीजंस, चौंकाने वाले डिसीजंस लेंगे।
बिल्कुल अ, मुझे भी ऐसा लगता है कि हो सकता है, क्योंकि वो एक सक्सेसफुल आईपीएल कैप्टन रह चुके हैं। फ- और टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप में भी वो अभी आए हैं। और उनका डिसीजन कैसा रहता है, वो किस तरह से परफॉर्म करते हैं, पहले उनके खुद की फॉर्म एक बहुत बड़ा बड़ा क्वेश्चन लाएगी, क्योंकि उनसे कप्तान से बहुत उम्मीदें लोग को रहती है। और एक ओपनर रहता है तो दूसरे ओपनर को ऑटोमेटिक मोटिवेशन मिलता है। तो अगर ये ओपनर्स अगर चल जाए तो टीम को एक बहुत स्ट्रांग बेस मिलेगी।
और रोहित शर्मा जैसे प्लेयर है ना कि अगर रोहित शर्मा ने अपनी गेम खेल ली चालीस पैंतालीस बॉल की, तो वो मैच इंडिया के फेवर में पहले से ही आ जाती है।
जी बिल्कुल।
तो ही प्लेयर लाइक कि अगर उन्होंने अपने रिदम से खेला, अगर वो उनका दिन हुआ, तो no one is going to stop the India team.
जी बिल्कुल सही कहा आपने।
ठीक है अर्चित, तो फिर आज का चर्चा हम यहीं पे अ, समाप्त करते हैं और फिर कल के मैच के बाद डिस्कशन के साथ फिर हाजिर होते हैं।
जी बिल्कुल, कल एक नए मीटिंग के साथ।
आप सभी आप सभी हमारे चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकॉन दबाना ना भूलें।
Okay everyone, bye, take care.
Okay, thank you, good night, take care.